हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो हम फिर हैं आप सबके सामने वही उद्गम सीरीज़ के साथ, जिसमें हम आपको नेट के एडवांस कुछ टॉपिक्स जो हैं वो हम आपको पढ़ा रहे हैं। तो इनके ऊपर हमने देखा है कि ऑनलाइन आपके पास कंटेंट उतना ज़्यादा अवेलेबल नहीं होता जो नेट के लिए सीधा-सीधा काम आ सके। तो that's why we targeted on those topics Jin topics में काफ़ी मतलब काफ़ी स्टूडेंट उन्हें छोड़ भी देते हैं या उन्हें इजी कंटेंट मिल नहीं पाता। सो गाइस, आज हम डिस्कस करने वाले हैं अबाउट newton raphson method. पिछले लेक्चर में हमने डिस्कस किया था कि बाइसेक्शन मेथड क्या होता है, उससे रिलेटेड फिर हमने एक दो क्वेश्चन जो नेट के प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं और एक बिल्कुल लेटेस्ट 2023 का क्वेश्चन हमने सॉल्व किया और हमने देखा कि बहुत इजी तरीके से उस मेथड को हम अप्लाई कर सकते हैं on on our numericals. Now वैसा ही एक और बहुत इजी क्वेश्चन आपके लिए आता है जो कि है आपका newton raphson method के ऊपर। अब newton raphson method क्या है, ये भी रूट्स फाइंड आउट करने के काम आता है। Numerical Techniques में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन देखे जाते हैं बाइसेक्शन के, newton raphson के और उसके बाद ट्रेपेजॉइडल एंड सिम्पसन्स के। तो ट्रेपेजॉइडल एंड सिम्पसन्स वो हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे, जो कि आपका उद्गम सीरीज का जो लेक्चर नंबर सिक्स होगा, और इसमें अभी हम newton raphson method कवर कर रहे हैं। तो न्यूमेरिकल टेक्निक में ये मान के चलिए कि आप एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट हमेशा देखा गया है, ठीक है, मतलब ऐसे तो कोई हंड्रेड परसेंट नहीं होता, कभी ना आए तो हम क्या कहेंगे, हाँ, बट हमेशा देखा जाता है कि आपके पास पाँच नंबर का एक क्वेश्चन आ जाता है। तो ये तीन लेक्चर अटेंड करने के बाद, मतलब लेक्चर नंबर फोर, फाइव एंड सिक्स, इन तीनों के बाद कम से कम आपका इतना स्कोप होगा कि येस there are, मतलब क्योंकि मैं mathmatical physics पढ़ाता हूँ तो मैं प्रोबेबिलिटी के टर्म्स में बात कर सकता हूँ कि there are eighty to ninety percent chance कि आप वो पाँच नंबर ग्रैब कर लोगे। सो इन this way हम आगे बढ़ते हैं। Sorry, hmm now guys, Newton Raphson method हम देखेंगे कि क्या होता है, ये क्यों एडवांस है थोड़ा सा, वैसे इसके बेसिक इंट्रोडक्शन मैं आपको दूंगा। अलोंग विद that इसके प्रैक्टिस क्वेश्चन हम देखेंगे कि आ, इसके जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं वो किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, क्या पाँच नंबर आप ले सकते हो। तो पहले हम मेथड सीखेंगे, फिर आप खुद जज करो कि जो क्वेश्चन आया है क्या वो आपके लिए सॉल्वेबल है, क्या आप उसमें पाँच नंबर ले सकते हो। तो अगर आप ले सकते हो तो ऑटोमेटिकली कमेंट्स में बताना कि यस सर अब पाँच नंबर आ सकते हैं, ठीक है, नहीं तो लिख देना, ठीक है, it's it's totally up to you, ठीक है। तो now let's we we start Newton Raphson method. ये क्या है, ये एक बहुत ही इंटेलिजेंट काइंड ऑफ मेथड है।
बाइसेक्शन मेथड मैंने आपको जैसे एक्सप्लेन किया कि आप क्या करते हो, दो वैल्यूज हैं जिसके बीच में आपको पता है कि कहीं पर कोई रूट आ सकता है, तो आप क्या करते हो, उसका हाफ लेते हो, फिर उनका हाफ लेते हो, फिर उनका हाफ लेते हो, तो ऐसे ऐसे करके आप उस आंसर तक अप्रोच करने की कोशिश करते हो। बट newton raphson क्या है, वो कहता है जी दो पॉइंट नहीं चाहिए, कोई भी पॉइंट दे दो, हम चला लेंगे काम। हम ठीक है, वो होता है ना एक पता नहीं कौन सी मूवी में ऐसे डायलॉग होता है, I will find you and kill you, ठीक है, तो उसी तरह से मैं तुम्हें ढूंढूँगा, मैं तुम्हें ढूंढ लूँगा। तो जस्ट एक पॉइंट चाहिए आपको, जिस पॉइंट के अबाउट आप चलोगे एंड then आप रूट के क्लोज पहुँच जाओगे, और उसकी कोई लिमिटेशन नहीं है कि अगर आपने वाइडर रेंज ले ली तो उसके बाद आपको half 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 करते करते बहुत टाइम लग जाएगा आंसर तक पहुँचने में। ऐसा नहीं है, दो तीन स्टेप में तो आप बहुत ज़्यादा क्लोज पहुँच जाते हो। तो इ-, इस तरीके का ये एक इटरेटिव मेथड है। सो, क्या कहता है ये मेथड, let's, let's look at के रूट्स हम पिछले लेक्चर में सीख चुके हैं रूट्स क्या होते हैं। हम पिछले लेक्चर में सीख चुके हैं कि अच्छा वो आपका जो y इक्वल टू ज़ीरो जब हम रखते हैं तो वो x axis पे जहां काटेगा x की that value is your root. अब हम इसको प्लॉट एक बार करके देखते हैं। तो ये हमारे पास, इसको मैं मेंशन कर देता हूँ एक्स वाई, इसके साथ ये है हमारे पास सम, सम कर्व, हम्म, या इसको थोड़ा सा मैं और बेंड करता हूँ, नॉट दैट गुड, हाँ लाइक that. अब क्या है, आपको पता है कि ये जो वैल्यू है, ये वैल्यू आपके पास आपका रूट है, लेकिन इस वैल्यू तक पहुँचा कैसे जाए। बाय चांस आपने कोई भी पॉइंट ले लिया, आपने एक पॉइंट ले लिया जिसके ऊपर आपके पास ये फंक्शन की कोई वैल्यू है, एनी, एनी रैंडम पॉइंट, ठीक है, रूट के जितने पास होगा उतना अच्छा है, बट अगर कोई मतलब आपको जब तक एक्यूरेट नहीं पता है तब तक भाई कोई भी पॉइंट। नाउ तो अब ये जो कोई भी पॉइंट है इसके ऊपर अगर मैं इसको एक टेंजेंट अगर मैं इस पे ड्रॉ करूँ तो वो लाइक दिस, ये एक टेंजेंट ड्रॉ होगा इसके ऊपर। या मैं कहूँ कि अगर मैं इस जगह पे एक स्लोप लूँ उसको कर्व के तौर पे ड्रॉ करूँ, या मैं कहूँ कि मैं अगर डिफ्रेंशिएशन लूँ तो डिफ्रेंशिएशन आपके पास टेंजेंट, ठीक है, के, अ, बारे में बताता है कि उस पॉइंट पे क्या है। तो समहाउ मुझे एक ऐसे टेंजेंट की ज़रूरत है। अब वो जो टेंजेंट है आपका, वो आपका जाकर यहां कहीं पर आपके एक्सिस पे कट करेगा। अब आपने क्या करना है, पहले आपका पिछला पॉइंट ये था, आपने उस पर टेंजेंट लिया उस कर्व पे और इस पॉइंट पे आ गए। अब क्या करो, नेक्स्ट इस पे जो वैल्यू है इस पे टेंजेंट लो, फिर ये पॉइंट आ जाएगा। फिर क्या करोगे, इस पे जो वैल्यू है इस पे टेंजेंट लो। तो इस तरीके से आप दो तीन बार टेंजेंट लेने में उस रूट के इतने क्लोज आ जाओगे, जो कि आपको बाइसेक्शन मेथड में, देखो बाइसेक्शन मेथड टोटली डिपेंड करता है कि आप ओवरऑल कितना दूर हो, दूर हो half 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 करते जाओगे। सो बहुत सारे हाफ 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 करने के बाद, ठीक है, देन उस चीज़ का स्कोप है, मतलब कन्वर्जेंस उतना ज़्यादा नहीं है बाइसेक्शन का, लेकिन newton raphson का कन्वर्जेंस बहुत ज़्यादा है। हालांकि देयर एग्जिस्ट सम कंडीशंस जिसमें newton raphson का भी सोल्यूशन ना हो, ठीक है, लेकिन वो हमारे स्कोप से बाहर की चीज़ें हैं। हमारे सारे वही क्वेश्चन आएंगे जिनका सोल्यूशन पॉसिबल है, ठीक है। सो, तो हमारे पास ये टेक्निक क्या है, मैंने आपको क्या बताया कि ये आपका कर्व है येलो कलर में, उसके बाद हमने एक पॉइंट लिया जो कि आप कंसिडर कर सकते हो कि एक्स नॉट है, ठीक है। तो एक्स नॉट के ऊपर यहाँ पर आपके पास जो फंक्शन है, ठीक है, तो ये आपके पास फंक्शन है एफ एक्स नॉट, ये आपके पास इसकी वैल्यू है। देन हमने इसमें देखा कि इस पॉइंट पे हमने स्लोप ड्रॉ किया, अब ये नया पॉइंट आ गया, ये हम इसको मान लेते हैं एक्स वन, और इसके बाद ये जो पॉइंट है ये क्या होगा, ये होगा एफ एक्स वन, ठीक है। सिमिलरली फिर ये क्या आ जाएगा, इससे नया पॉइंट बनेगा एक्स टू, और फिर ये एफ एक्स टू, और ऐसे ऐसे करते करते हम आगे बढ़ते जाएंगे, फर्दर इटरेशंस लेते जाएंगे। नाउ लेट्स लुक एट कि हम किस तरीके से एक्स नोट और एफ एक्स नोट का यूज करके हम फाइंड आउट कर सकते हैं एक्स वन की वैल्यू, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा ये काम है, क्या क्या काम है कि हमें एक सिंगल इटरेशन चाहिए कि अगर मेरे पास एक पॉइंट है और उसके ऊपर मेरे पास फंक्शन की वैल्यू है, ठीक है, मतलब फंक्शन की इंफॉर्मेशन मेरे पास है, तो जिस पॉइंट पे मुझे ये डील करना है उससे मैं इस पॉइंट को कैसे फाइंड आउट करूंगा कि इसका टेंजेंट यहां कैसे आ जाएगा। तो ये हमारा फर्स्ट टास्क है। तो हम उसको कैसे करते हैं, हमारे पास भी अब इसके ऊपर स्लोप लेना है इस पॉइंट पे एक्स नॉट पे, तो हम क्या कर सकते हैं, हम भाई ये काम कर सकते हैं, हम डिफरेंशिएशन ले सकते हैं। एफ डैश एक्स नॉट, इस पॉइंट पे हमने डिफरेंशिएशन ले लिया। तो डिफरेंशिएशन की वैल्यू क्या है, डिफरेंशिएशन की वैल्यू है स्लोप के बराबर। तो जी अब इस लाइन का स्लोप क्या है, ठीक है, इस लाइन का आपके पास स्लोप क्या है, इस लाइन का आपके पास स्लोप आप निकाल सकते हो, y है बाय x, ठीक है, y बाय x, तो इससे आप इसका स्लोप निकाल सकते हो। तो y क्या है, ये देखो, ये आपके पास इस, ये जो पॉइंट है इसके कोऑर्डिनेट्स आपके पास क्या बन रहे हैं, तो ये आपके पास है, अ, एक्स नॉट, इसको सेम कलर में लिखते हैं, x naught and F x naught, ठीक है, ये आपके पास पॉइंट है। ये आपके पास है एक्स नॉट, तो ये एक्स की वैल्यू है, वाई की वैल्यू क्या है, ज़ीरो। यहाँ ये जो पॉइंट है ये क्या है आपके पास एक्स वन, और वाई की वैल्यू आपके पास क्या है, स्टिल ज़ीरो। तो एक बार एक काम करते हैं, इसको मैं थोड़ा सा, क्योंकि इसमें कई सारे कर्व हमने मिक्स कर दिए, इसको मैं एक बार दोबारा से ड्रॉ कर रहा हूं यहाँ पर फॉर अ बेटर पिक्चर, ताकि किसी तरीके का कंफ्यूजन ना रहे। हम्म, तो हमें ओवरऑल एक्स वन की वैल्यू चाहिए यहाँ पर। नाउ तो ये एफ डैश एक्स नोट ये आपके पास क्या होगा, y two minus y one by x two minus x one, ठीक है, इस तरीके से हम इसको कर सकते हैं। और ये आपके पास क्या है, अ, जो f x naught divide by, ये आपके पास f x naught minus zero. तो जो यहाँ पर आपके पास एक्स और वाई की वैल्यू है, तो वाई, तो ये हमें हाइट चाहिए। So this height specifically is, ये आपके पास दिस पॉइंट वाई की value minus this point y की वैल्यू। फिर हम आ जाते हैं इसके ऊपर, तो x naught minus x one, ठीक है, तो ये आपके पास आएगा x naught minus x one. तो ये हमारे पास पॉइंट्स आ गए। नाउ अब इसमें हमें वैल्यू निकालनी है एक्स वन की। सो, बिल्कुल अब तो सिंपल सा काम रह गया है। So x naught is equal to minus x naught minus x one equal to f x naught divide by f dash x naught, and then जो आपके पास एक्स वन की वैल्यू है that is x naught minus, ठीक है, तो x naught minus f x naught divide by f dash x naught. तो ये गाइज आपके पास फर्स्ट वैल्यू क्या होगी यूजिंग ज़ीरो। तो अगर इसी का हम जनरल फॉर्मूला बनाएं तो हमारे पास क्या बनता है, x की power n plus one equal to x n, तो nth का यू टर्म का यूज करके हम n प्लस वन बनाएंगे, minus f x n f dash x n. तो ये गाइज आपके पास एक जनरल फॉर्मूला है। यूजिंग दिस फॉर्मूला हम फाइंड आउट कर सकते हैं कि भाई एक इटरेशन के बाद एक जो हमने वैल्यू ली है तो उसके बाद closer to the root next value क्या होगी, फिर उसके बाद नेक्स्ट क्लोजर, तो नेक्स्ट जो वैल्यू आएगी उसको फिर यहाँ रखो, उससे फिर नेक्स्ट वैल्यू निकालो, फिर यहाँ रखो, फिर नेक्स्ट वैल्यू निकालो। सो इन दिस वे हम आगे बढ़ते रहेंगे। तो ये एक बेसिक सी चीज़ है जो हम कर सकते हैं इस केस में। नाउ लेट्स लुक एट कि एक एक क्वेश्चन हम करके देखते हैं कि newton raphson method का कि किस तरीके से किसी आंसर को हम अप्रोच कर सकते हैं, उस तक हम पहुंच सकते हैं। तो सबसे पहले है कि हमें अब इन क्वेश्चंस में क्या खास बात रहती है कि आपके पास वही जैसे बाइसेक्शन में मैंने आपको बताया कि सारी इंफॉर्मेशन गिवन रहेगी, वैसे ही इसके अंदर भी आपकी सारी इंफॉर्मेशन गिवन रहेगी। जैसे कि ये है find the root of the equation x cube minus five x plus three. तो find the root of the equation x cube minus five x plus three. अब इसके रूट निकालने हैं using Newton Raphson method, taking initial value as one. Using Newton Raphson method, Taking initial value to be 1. तो 1 से हमें स्टार्ट करना है कि रूट का जो स्टार्ट करना है, एक्स नॉट की जो वैल्यू लेनी है वो हमें 1 से लेनी है। नाउ लेट्स स्टार्ट कि भाई क्या है हमारे पास। सबसे पहले फंक्शन की वैल्यू क्या है, फंक्शन है हमारे पास x cube minus five x plus three, ये हमारे पास फंक्शन है। दूसरी चीज़, अगर मैं फंक्शन का डेरिवेटिव ले लूँ तो मेरे पास क्या है, that is three x square minus five, that's it. तो ये मेरे पास फंक्शन का डेरिवेटिव है। So according to the formula मेरे पास एक्स एन प्लस वन क्या होगा, that will be x n minus, तो ये अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला अगर हम देखें तो x n minus function divide by derivative, तो minus function divide by its derivative like this. और इसमें भी हम x की वैल्यू यहाँ n पुट कर देते हैं, बस हो गया काम। तो ये फॉर्मूला बनाते ही आधा काम खत्म। अब आपने लेनी है x की value n, start with x naught is equal to 1। तो जब मैं वैल्यू 1 पुट करूंगा तो x1 की वैल्यू क्या आएगी, x1 की वैल्यू जब मैं x नॉट की वैल्यू 1 पुट करूंगा तो ये आ जाएगा 1 माइनस, इसमें अब वैल्यू 1 पुट करेंगे तो 1 माइनस फाइव प्लस थ्री, ठीक है, ये मेरे पास बनेगा। और ये करेंगे तो 3 माइनस फाइव, हम्म, तो 1 माइनस फाइव प्लस थ्री और डिवाइड बाय ये आएगा 1 पुट करेंगे 3 माइनस फाइव, फाइन। तो ये सॉल्व करके आपका बनेगा 1 माइनस, ये आपके पास हो गया, अ, 4 और ये है माइनस वन और ये है माइनस टू, तो ये आपके पास है, ऊपर है 4 माइनस फाइव माइनस वन, नीचे है 3 माइनस टू, तो 1 माइनस हाफ हाफ, तो एक्स वन जो आपके पास वैल्यू आ गई है वो आ गई है हाफ। अब आगे बढ़ते हैं, what is x two, x two क्या होगा, x one minus f x one divide by f dash x one. अब इसी पूरे क्वेश्चन के अंदर आपको ये जो एक्सप्रेशन है x, इसकी जगह one by two, one by two, one by two यहाँ और यहाँ वन बाई टू हर जगह पुट करना है। तो आपके पास एक्स टू की वैल्यू क्या आएगी, so this will be one by two minus and this f x one, ठीक है। तो ये जो आपका फंक्शन है ये आपके पास आ जाएगा one by two cube minus five one by two plus three divide by three one by two square minus five. So this will be like this, and in this way अगर हम इसको सॉल्व करते हैं so the next value we, we get is 0.647. So this is equal to 0.647. तो ये वैल्यू हमारे पास आ रही है। हम्म, नाउ तो ये हम नेक्स्ट वैल्यू पे पहुंच गए और क्लोज आ गए उस रूट के। अब नेक्स्ट हम यूज करेंगे इसको 0.647 को। सो, तो क्या होगा आपके पास, दिस इज x2। अब आप फाइंड आउट करोगे x3 which is x2 minus fx2 divide by f dash x2, this is like this. और ये क्या आएगा 0.647 माइनस ये जो फंक्शन है और डिवाइड बाय इसका जो डेरिवेटिव है ऑन द सेम थिंग। और ये लेट मी टेल यू आपके पास जो इसका आंसर आता है, सो दिस इज 0.656। बाकी देखो जब आप नेक्स्ट इटरेशन सॉल्व करोगे यहाँ पर फंक्शन की वैल्यू तो पुट करोगे, तो उससे आपको आइडिया लग सकता है इस वैल्यू को इस फंक्शन में पुट करने पे वो जीरो के कितना क्लोज आ रहा है, पॉइंट जीरो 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 कितने में आंसर आ गया, कितना छोटा आंसर हो चुका है। उससे आइडिया आपको लग जाता है कि हाँ इट मीन्स रूट के आप क्लोज जा रहे हो। तो पहले ये वाला जो फंक्शन के अंदर ये जो वैल्यू है ये वैल्यू पहले आपकी ज़्यादा होगी, फिर वो धीरे धीरे एक एक स्टेप के बाद वो कम होती जाएगी। तो वो ज़ीरो के जितना क्लोज जाएगा उतना आपका आंसर के क्लोज जा रहा है। नाउ अब ये आपने नई वैल्यू आ गई, नेक्स्ट पुट करते हैं। हम्म, सो ये जो आपके पास बनेगा लाइक दिस।
सो, ये आपको अब इसका जो आंसर है ये point zero zero two three ऐसे, मतलब आ, पहले दो डिजिट आपके जीरो हैं, थर्ड डिजिट आपकी जाके टू है, तो ऐसा आ जाता है। एंड जब उसके भी डिवीजन में कुछ नंबर है वो अभी और भी छोटा होगा, तो फाइनली जाके ये नंबर इतना छोटा हो जाता है कि आपके पास जो आंसर है वो इतना ही आता है वापस, क्योंकि मतलब तीन डिजिट तक के कोई असर ही नहीं पड़ रहा। इट मीन्स आप अप्रोक्सीमेटली तीन डिजिट के मामले में कहो तो आप रूट तक पहुंच चुके हो। दैट्स इट. तो ये आपका आंसर है, ये आपका रूट है। तो एक बार फिर से देखते हैं क्वेश्चन में हमने क्या-क्या डिस्कस किया है। तो सबसे पहले हम जाते हैं टेक्निक को डिस्कस करते हैं। टेक्निक के अंदर हमने डिस्कस किया कि आपके पास भी एक कर्व है, ठीक है, उस कर्व के अंदर आप रूट फाइंड आउट करना चाहते हो और आपके पास एक ही पॉइंट है, एनी रैंडम पॉइंट आपने ले लिया, या बेसिकली क्वेश्चन के अंदर ये मान के चलिए वो पॉइंट आपका गिवन होगा, ठीक है, क्योंकि आप जो भी इनिशियल पॉइंट लोगे उससे फर्दर रूट कहाँ आता है, कितनी जल्दी आप आंसर पे पहुंचते हो, उस पर फर्क पड़ेगा। सो दैट्स वाई आपको पेपर में अगर उनको सर्टेन आंसर चाहिए आपसे तो they will give you that कि आपको पर्टिकुलरली इस पॉइंट से स्टार्ट करना है। नाउ तो हमने क्या किया, हम चाहते हैं कि किसी तरीके से ये जो स्लोप है ये फाइंड आउट किया जा सके। अब ये भी ये पॉजिटिव स्लोप है, तो y2 two minus Y one और x2 minus x one, ठीक है, मतलब इस तरीके से आप कर सकते हो। तो, अ, नाउ इसकी जो y की वैल्यू है, जो हायर वैल्यू है और लोअर वैल्यू है, हमने इसको सब्ट्रैक्ट किया, और इसमें जो x की हायर वैल्यू है और लोअर वैल्यू है इसको हमने सब्ट्रैक्ट किया, and this is equal to the slope of this line. अब इसको बस हम थोड़ा सा रीअरेंज करते हैं तो हम देखते हैं कि x नॉट से x1 पहुंचने का सफर इस फॉर्मूले से होता है। सो इट मीन्स किसी भी xn से xn प्लस वन पहुंचने का सफर इस फॉर्मूले से होता है, और इतना ही फॉर्मूला आपको याद करना है। अब आगे बढ़ते हैं। तो हमने देखा एक क्वेश्चन, इस क्वेश्चन के अंदर आपके पास क्या है, एक फंक्शन है, इसके रूट्स फाइंड आउट करने हैं और इसको कहा गया है कि वन के क्लोज आप देखो तब रूट फाइंड आउट करना। तो वो जिस रूट के पास क्लोजेस्ट होगा उसी के ऊपर जाकर ये कन्वर्ज करेगा। तो अब ये क्या है, ये फंक्शन है, ये डेरिवेटिव है, और ये फॉर्मूला आपने जनरल लिख दिया। यहाँ पर आधी कहानी खत्म, आगे सिर्फ कैलकुलेशन मैथमेटिक्स रह गया थोड़ा सा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, start with x naught equal to one. अब आपने इसमें पूरे में वन रखा तो यहाँ जो वैल्यू आ जाएगी वो एक्स वन हो जाएगी। फिर आपने इसमें जो वैल्यू बन गई, हाफ बन गई, या आप इसको कहो ज़ीरो पॉइंट फाइव बन गई, तो आपने ज़ीरो पॉइंट फाइव पुट किया तो उसको सॉल्व कर करा के फिर ये बन गया।
तो ये सारी जो चीज़ें आपके पास बन रही हैं, अब ये दो स्टेप में आ गया, तीसरा स्टेप फिर ये आपके पास सेम आपने किया और फोर्थ स्टेप ये किया। तो तीसरे और चौथे स्टेप में जब लगभग सेम वैल्यू आ रही थी, तीन डिजिट तक कोई असर ही नहीं पड़ रहा, तो अगर हम कैलकुलेशन की एक्यूरेसी थ्री डिजिट्स तक रखते हैं तो हम कह सकते हैं कि भी हमारा रूट थ्री डिजिट के मामले में अचीव हो चुका है, थ्री डिजिट की एक्यूरेसी तक अचीव हो चुका है। तो बस दैट इज आंसर। अब अगर मैं बात करूं कि नेट के अंदर क्वेश्चन कैसे आते हैं, सो, जो नेट के अंदर क्वेश्चन आते हैं वो इससे, ये तो मैंने थोड़ा सा ओपन एंडेड लिया कि एंड तक फाइंड आउट करो, जस्ट के हम अंडरस्टैंड कर पाए। अदरवाइज जो नेट में क्वेश्चन आते हैं वो इतने ओपन एंडेड नहीं होते, वो बताएंगे आपको भैया एक इटरेशन में बता दो, दो इटरेशन में बता दो, तो इतनी इटरेशंस में क्या होगा। सो, उस हिसाब से हम देखते हैं। अभी दो क्वेश्चन हम देख रहे हैं तो उनसे रिगार्डिंग क्या होता है। लेट्स लुक एट। तो ये हमारे पास जून 2016 में क्वेश्चन आया हुआ है, पी वाई क्यू का ये क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, जून 2016 में आया हुआ है। अब इसमें क्या कहते हैं, find the roots of the polynomial. ठीक है, एक दिया हुआ है पॉलिनोमियल, तो मैं इसको थोड़ा सा शॉर्ट्स, शॉर्ट में लिखता हूँ, रूट्स ऑफ अ पॉलिनोमियल। अब वो पॉलिनोमियल कौन सा है, that is three x cube minus four x minus five, that is three x cube minus four x minus five. ठीक है, ये है। अब इसमें, uh, यूजिंग newton raphson method, ठीक है, this thing, the initial guess to, uh, is taken to be x equal to 2, in the next iteration its value is nearest to। ठीक है, जो आपके पास क्या है, initial guess is x equal to 2, ठीक है, एंड उसके बाद ये है in the next iteration its value is nearest to, in the next iteration its value is nearest to। भी इसकी वैल्यू किसके नियरेस्ट आएगी, नेक्स्ट इटरेशन में, बस ज्यादा दूर नहीं जाना, नेक्स्ट इटरेशन। अब आप खुद मेरे को बताना कि क्या आप इस क्वेश्चन में 5 नंबर ले पाओगे। एक फंक्शन आपको गिवन है, लाइक दिस। हम्म, और फंक्शन का डेरिवेटिव जो आपके पास है वो क्या बनेगा, nine x square minus four. ये आपके पास फंक्शन का डेरिवेटिव है। Now the formula will be आपके पास एक्स नॉट माइनस फंक्शन जो ये है three x naught cube minus four x naught minus five divide by nine x naught square minus four. तो ये आपके पास है और ये एक्स वन। तो ये पूछ क्या रहा है, ये कह रहा है कि बस इतना बताओ इन द नेक्स्ट इटरेशन, इससे अगले वाली इटरेशन में वो वैल्यू क्या होगी। अभी का जो गेस है वो टू है, दैट्स इट। तो एक्स वन आपका क्या होगा, जब पहली इटरेशन आपने टू रखी है तो यहाँ पर एक्स नॉट की जगह हमने टू पुट कर दिया, तो थ्री इंटू एट हो जाएगा ये, माइनस फोर इंटू टू हो जाएगा, माइनस फाइव हो जाएगा। इसको डेसिबल मत सोच लेना, ठीक है, प्रोडक्ट। हम्म, सो ये नाइन इंटू फोर हो जाएगा, माइनस फोर हो जाएगा, so that is equal to two minus, ये आपके पास है माइनस आठ माइनस पाँच डिवाइड बाय छत्तीस माइनस चार बत्तीस। So this will be your value. बस बाकी तो क्या है, ये आठ और पाँच तेरह माइनस करेंगे, ग्यारह बटे बत्तीस, दो माइनस ग्यारह बटे बत्तीस, and its answer is one point six five six three. इतू सा तो क्वेश्चन है, ठीक है। और ये, ये क्वेश्चन अब देखो पाँच नंबर में आया हुआ है, सिर्फ एक इटरेशन पूछी है, इनिशियल गेस दिया हुआ है। तो बाकी जितने भी मीम्स आप आसपास सुनते हो वो सेट कर लो। तो पाँच नंबर का ये क्वेश्चन है। नाउ तो मतलब क्योंकि हमने एक पिछला क्वेश्चन किया वो थोड़ा ओपन एंडेड था, वो उस हिसाब से था कि जैसे कॉलेज में आपसे पेपर में पूछा गया हो, लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में उनको एक सर्टेन आंसर चाहिए आपसे ताकि वो चार ऑप्शन में से फिल करवा सकें। तो जब उनको एक सर्टेन आंसर चाहिए तो उसके लिए उनको सर्टेनिटी बढ़ानी पड़ती है, ये सारी initial value, number of iterations ये उनको देनी पड़ती है। तो ये इस तरीके से पाँच नंबर आपके हो गए भी।
एक और क्वेश्चन देखते हैं जो कि थोड़ा उसके बाद में जून 2019 के एग्जाम में आया हुआ है। तो ये क्वेश्चन जून 2019 के एग्जाम में आया हुआ है, ठीक है। So what, what this question is, newton raphson method use करना है, इक्वेशन आपकी क्या है, ठीक है, फाइंड रूट्स, ठीक है। So the question is, uh, okay, okay, so, so the question is if newton raphson method is used to find the roots of equation, अब आपके पास कैसी इक्वेशन है, x equal to, तो this is 2 sin x, x equal to 2 sin x, the iteration equation is, the iteration equation is, भैया इक्वेशन क्या होगी इटरेशन की, ये आपको बताना है। नाउ तो अब हम क्या कर रहे हैं कि, अ, सिंपलेस्ट वे में आपके पास फंक्शन क्या है सबसे पहले हम डिसाइड करते हैं। तो मतलब पहले क्वेश्चन देखते हैं कि ये इक्वेशन है, इस इक्वेशन के रूट्स अगर हम newton raphson method से फा-, फाइंड करते हैं तो इटरेटिव फॉर्मूला क्या होगा या इटरेटिव इक्वेशन क्या होगी, ये हमें बताना है। नाउ अब इसका सॉल्यूशन हम करते हैं। सबसे पहले फंक्शन क्या है, तो ये आपके पास 2 sin x minus x, ये आपके पास फंक्शन है, क्योंकि इसको माइनस एक्स लेके जाओगे तभी इक्वल टू जीरो बनेगा। तो रूट का मतलब क्या है कि भाई जो आपका इक्वेशन है भाई एक्स की वो वैल्यू जिसके लिए वो जीरो देने लगे, तो 2 sin x minus x ये आपके पास फंक्शन है। एफ डैश एक्स क्या है, एफ डैश एक्स आपके पास है cos x minus 1, तो एक्स एन प्लस 1 आपके पास क्या होगा, x n minus 2 sine x minus x divide by 2 cos x minus 1, ये आपके पास फंक्शन होगा। तो ये क्या है, ये फंक्शन और उसका डेरिवेटिव। अब बस इसको क्या कर सकते हैं हम, हम इसको थोड़ा सा 2 कोस, क्योंकि एक्स एन है, इसको ऐसे पुट कर देते हैं, यहाँ पर ये आ जाएगा 2 x n cos x n minus x n, ठीक है, तो ये एक्स एन जब इससे मल्टीप्लाई होगा minus two sine x n और ये minus minus plus x n, ये आपके पास होगा, एक्स एन से एक्स एन ये कैंसिल हो जाएगा, बाकी आपके पास cos this is x n, हाँ बाकी आपके पास टू से ये सब टू कैंसिल, तो आपके पास बचेगा x n cos x n minus sine x n divide by, हाँ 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 टू कैंसिल नहीं होगा, ये माइनस वन भी है, माइनस वन भी है, टू कैंसिल नहीं होगा, so two cos x n minus one, so that will be your answer. Hmm, just that is your answer. चार ऑप्शन आपको गिवन है, उसमें जिस ऑप्शन में आपको इससे आंसर मैच होता मिल जाएगा, दैट्स इट, वो आंसर है। तो वो क्या नाम है, संजय दत्त करते हैं ना पचास तोला, वैसे ही यहाँ पर पाँच नंबर, ठीक है। So newton raphson method is one of the easiest method, जिस पर आप बहुत इजीली पाँच नंबर जो है वो आप ग्रैब कर सकते हो। और बाकी भी जो इसके, अ, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, if you will look at, तो दो क्वेश्चन हमने एक जनरल क्वेश्चन किया और दो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन किए जो कि दो हज़ार सोलह और दो हज़ार उन्नीस के बहुत ज़्यादा पुराने नहीं हैं। एंड, uh, लास्ट लेक्चर में हमने newton raphson का दो हज़ार, uh, सॉरी, बाइसेक्शन मेथड का दो हज़ार तेईस का किया। क्या उसमें कोई नई चीज़ आ गई थी? तो वो वही है जो बाइसेक्शन आता है, जो बाइसेक्शन मेथड होता है। तो newton raphson में बस वही स्टेटमेंट, चीज़ों को थोड़ा बहुत उलट पुलट करके उसी newton raphson method को, ठीक है, मतलब अलग-अलग तरीके से यूज़ किया जाता है, but their questions are very easy, आप उसमें पाँच नंबर सीधा आप ग्रैब कर सकते हो। सो, uh, ये जो हमारा लेक्चर था उद्गम सीरीज़ का लेक्चर नंबर फाइव, इसके अंदर हमने newton raphson method को डिस्कस किया है। I hope आपको ये समझ आया होगा, ठीक से पसंद आया होगा। पाँच नंबर newton raphson से पक्के हो गए कि नहीं हो गए, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ हमें। और आपके और भी जो सजेशंस हों वो आप इसमें डिस्कस आप कर सकते हैं। Along with that I hope आपको लेक्चर अच्छे से समझ आया होगा। That's it. इसके बाद मिलते हैं हमारे नेक्स्ट लेक्चर में, जिसमें हम डिस्कस करेंगे ट्रेपेजॉइडल और सिम्पसन रूल, जिसके ऊपर भी numerical techniques में क्वेश्चन देखे जाते गए हैं। Okay guys, bye bye, take care and have a good day.